अधेकर हाथ जोड़ करके मुक्मंत्री जी को हम यही कहना चाहते हैं कि आप अभिवावक हैं, बुजूर्ग हैं, हम आपका सम्मान करते थे, करते रहेंगे, आपका अधिकार है, कुछ भी आप हमको कह सकते हैं जो मण करें वो कहें, और वो जो भी कहेंगे, मेरे लिए आशिरवचन होगा और आशिरवाद होगा, लेकिन बात यह है कि विक्तिकत बाते बोलने से क्या बिहार की लोगों को फाइदा होगा, और विक्तिकत बाते जो है, इस समय ऐसी बाते बोलनी नहीं चाहिए, हलाकि नहीं मानेंगे, लेकिन चुनाओं में मुद्धे जो है, मुद्धे बात होनी चाहिए, और किसी को इस तरह से विक्तिकत बात बोल करके, बिहार के लोगों का बिहार का फाइदा है, इससे फाइदा किसका है, और ये लोकसवा का चुनाओ चल रहा है, और उनकी भाशन हम कॉर्ण निक्र कि दे रहा है क्या बोल रहे है इस तरह की बाते समझ में नहीं आ रही है कि कम घूत, कपtoi अपर या जो भी बाते थे हम लोग देखने ही ऐस बाते बोरन लगी निरा कि लोगrás ड़ीवार परिवारर रहा है क्या यह लोगसुबा कर चुनाओं बेरुजगारी पर बात कीजिए बिहार के विशेश पैकेज के बारे में बात कीजिए पलायन कैसे रोकेंगे मुख्मंत्री जी यह बताएं लेकिन इस तरह की भाशा और आपको भी याद होगा 2020 में भी उन्होंने क्या कहा था हमारे हमारे परि अधि बाते बोली थी आप लोग नोवी देखा होगा तो हम तो इस पर जादा कुछ नहीं कहेंगे हम तो भगवान से यही प्रात्ना करेंगे सुष्ट रहे सुखी रहे है ना और इससे दराद हम क्या करें तो सब आएगा ना आएगा हम शीजीत रहे है हुआ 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 है